इस एपिसोड में दोस्तों बात करने वाले हैं rolex rings ltd के बारे में। एंड ये आईसीआईसीआई के स्मॉल कैप में भी है वैसे। एंड यहाँ पे कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात करते हैं। देखो market cap wise six thousand crore की कंपनी है, स्मॉल कैप सेक्टर के अंदर आप कह सकते हैं। आर ओ ई इंप्रेसिव है, स्टॉक का पी ट्वेंटी नाइन पे, price to book almost eight times है, प्रमोटर के पास में फिफ्टी सेवन परसेंट है। और सेल्स ग्रोथ जहाँ यहाँ पे जो थोड़ी सी है वो तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा हम लोग कहेंगे डिसअपॉइंटिंग साइड पे है, बट आर ओ ई काफ़ी अच्छा है कंपनी का, तो that is a good thing. Business की बात करें, लीडिंग मैन्युफैक्चरर है यहाँ पे कंपनी। इसके अलावा जो इनका मेजर रेवेन्यू आता है वो आता है ऑटोमोटिव सेक्टर से, तो वहाँ पे इन लोग के सबसे ज़्यादा सेल्स होते हैं। अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं इस कंपनी के सेल्स ग्रोथ के बारे में, तो अच्छी ग्रोथ जर्नी दो हज़ार इक्कीस के बाद में देखने को मिली। कोविड की वजह से काम थोड़ा सा डाउन साइड पे गया था, डाउनहिल था, बट उसके बाद अगर आप देखोगे तो ग्रोथ है, बट वो पुरानी वाली ग्रोथ नहीं है यहाँ पे जैसा हम लोग पहले देख रहे थे, थोड़ी सी स्लोअर साइड पे है, बट एक, अ, स्टैटिक ग्रोथ आ रही है, वो एक हेल्दी साइन होता है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बाईस परसेंट के आसपास ऑलमोस्ट सिमिलर है, कोविड के पीरियड्स को इग्नोर करें तो। एंड बॉटम लाइन में अच्छा इंप्रूवमेंट हमें देखने को मिला है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखेंगे इंटरेस्ट कॉस्ट कम हुई है इस बार कंपनी की by ten C R, which is a good thing. Borrowings इन्होंने इस बार सिग्निफिकेंटली रिड्यूस करे हैं एंड सारे शॉर्ट टर्म बोरिंग्स ही रह गए हैं, लॉन्ग टर्म बोरिंग्स इन्होंने ख़त्म ही कर दिए हैं। ये एक बहुत अच्छा साइन है। सात सौ सोलह करोड़ के रिजर्व, तो फंडामेंटली अभी कंपनी वापस से एक बेटर पोजीशन पे डेफिनेटली हमें जाता हुआ नजर आ रहा है। एंड एफ आई आईज ने स्टेक बढ़ाया है, डी आई आईज ने आप देख सकते हैं एक massive stake D I Is hold करते हैं इस कंपनी के अंदर। I C I C I Prudential small cap fund जैसा हम लोगों ने आपके साथ में डिस्कस करा था। एंड इन्होंने अपने पोजीशन को आप देख रहे हैं कैसे क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इंप्रूव करा है, तो ये भी एक बहुत हेल्दी साइन होता है। Uh, it is a good sign to look for. और आपको और ज़्यादा आइडिया लगाना ना तो go for I C I C I Prudential, uh, small cap fund and देखिए कि इसने over the last few years कितना सी ए जी आर बनाया है। अभी आप यहाँ पर देखेंगे एक्सिस, कोटक, कितने सारे एच डी एफ सी, अ, कितने सारी जगहों पे आप देखेंगे कि ये डी आई एस काफ़ी सारे इसे होल्ड करते हैं, तो ये बहुत हेल्दी साइन होता है given in any company. Charts पे बात करते हैं और वैल्यूएशन मल्टीपल आपने देख लिया था, पी मल्टीपल, अ, जो है वो ट्वेंटी नाइन के आसपास है, इंडस्ट्री के पी के साथ में इंटैक्ट है। और देखो सोनाकॉम्स एग्जैक्टली इसका, अ, कंपटीशन नहीं होगा, बट अगर आप वहाँ पे पीयर्स, अ, स्टॉक पी देखोगे तो सेवेंटी फोर तक भी है, तो मतलब इतना वैल्यूएशन सरप्लस मिल जाता है, एक आपको वो दिखाना चाह रहे थे बेसिकली। स्टॉक ने अपने ऑल टाइम हाई रेजिस्टेंस को ब्रेक करके क्लोजिंग दी है। This is actually a very good time in general आपसे बात कर रहे हैं, जब भी स्टॉक फॉल करते हैं ऐसे लेवल्स पे हमें लगता है एक अच्छा प्राइस, एक टाइम होता है बाय करने का, स्टॉक्स में पोजीशन बनाने का। हम लोगों ने अभी पोजीशन ऐड नहीं करी है स्टॉक में, बट बहुत जल्दी कर लेंगे एंड वो हम आपके साथ में अपने Telegram ग्रुप पे भी अपडेट कर देंगे।
यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न भी आपको देखने को मिला है स्टॉक के अंदर, जो कि अगेन एक हेल्दी साइन है। एंड यहाँ पे कहीं ना कहीं अगर ये पैटर्न के हिसाब से भी स्टॉक चलता है तो फिर भी एक अच्छे ब्रेकआउट्स जो है आपको देखने को मिल सकते हैं। अब देखो यहाँ से जो रैली आती है वो थोड़ी सी फास्ट होगी डेफिनेटली, क्योंकि स्टॉक ने एक ऑलरेडी अगर आप देखोगे ब्रीदर ले लिया है, यहाँ पे इस सपोर्ट को रीटेस्ट भी कर लिया है, तो ये एक हेल्दी साइन है यहाँ पे। एंड रैली अब अच्छी आएगी, उसके बाद में जब ब्रीदर होगा तब डिस्कशन करेंगे कि वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं या होल्ड कर रहे हैं, बट इट डिपेंड्स कि वो रैली कितनी आती है। एंड वैसे देखना चाहिए इस जोन की अगर हम लोग बात करें तो जो हम लोगों को सिखाया जाता है ट्वेंटी नाइन थर्टी परसेंट की अपसाइड यहाँ से, तो ऑलमोस्ट सिमिलर अपसाइड यहाँ से देखने को मिल सकती है। कंजर्वेटिव होके अगर हम लोग बीस पच्चीस परसेंट का भी टारगेट लेते हैं तो समवेयर क्लोज डाउन टू ढाई हज़ार रुपये तक के टारगेट्स हमें स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। एंड यहाँ पे आप देखेंगे तीन हफ्ते पहले एक न्यूज़ भी आई थी, target price twenty five hundred J M financials. इसके अलावा यहाँ पे आप बाकी न्यूज़ देख सकते हैं, इस कंपनी से रिलेटेड आर्टिकल्स जाकर देख सकते हैं। एंड ट्वेंटी फाइव हंड्रेड तक की अपसाइड तो यहाँ से ईजिली स्टॉक में लग रहा है कि स्टॉक ईजिली कर लेगा। एंड अगर आप स्विंग ट्रेड के हिसाब से ले रहे हैं तो फिर मुझे लगता है आपको एक आइडल स्टॉप लॉस लेवल रखना चाहिए टू ज़ीरो सिक्स सेवन के लेवल पे, दो हज़ार सत्तर के आसपास में, तो वैसे करके देख सकते हैं। अपनी रिसर्च ज़रूर करिएगा। फिर मिलेंगे नए एपिसोड के साथ में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।